नमस्कार दोस्तो अपने यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो आज का हमारा टोपिक रहेगा आई जी बीटी टेस्ट करना और मोसफेट टेस्ट करना दोनों को साथ साथ टेस्ट करके दिखाएंगे तो दोस्तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल आइकन गंटिव दबा दें जिस्टाना वाला नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए देखें दोस्तों आइजए बीटिए का का लिए हए ऒोल्टिज और हई करंट के लिए होता है और यह भोट सारे टांजिस्टर जोड़के बनाते हैं यह मोडल कहीं डानिए ढरा जोड़के पाधि वगरा जोड़के बनाते हैं तो यह जो मेरा मोस फेट है यह मेरा इंडक्शन कूकर में यूज होता है विसमें यह वाला मेरा गेट है यह मेरा क्लेक्टर है यह मेरा एमिटर है तो हम इसको कैसे चेक करते हैं हम इसको एमिटर और क्लेक्टर के बीच में नेगेटिव पोजेटायों लगा के चेक करते हैं, तो मैं इसको ऐसे करता हूँ, यह वाला collection पर रखा है और यह वाला कुछ नहीं आ रहा है, और इधर देखते हैं, इल्थर भी नहीं आ रहा है तो दोस्तों यह यहां से gate जो मेरा gate है, तो मैं इस पर negativeatti reads लगता हूँ और ये वाला मेरा collector पे आया और ये मेरा emitter पे आया तो ये कुछ भी नहीं दिखा रहा है open दिखा रहा है तो ये भी ठीक है इस condition में मैं ये वाला इसका positive इसके collector पे और ये इसका emitter पे देखता हूँ तो ये भी open दिखा रहा है तो मैं lead change कर लेता हूँ ये मेरी जो negative lead है मैं इ इधर देखता हूँ तो यह नहीं दिखा रहा है तो यह मेरा सही है और जैसे यह वाला मेरा सही है तो मैं यह वाला चेक कर लेता हूँ अब दोस्तों यह तो दोस्तों ये मेरा आई जीबिटी है ये SORT है ये 000 ये 00 दिखा रहा है और मैं गेट के इसमें देखता हूँ ये मेरा яет है ये देखो गेट के साथ एमिटर SORT दिखा रहा है और ये वाला भी SORT दिखा रहा है अब मैं लिर्ड चेंज कर लेता हूँ देखो ये लिट चेंड करने के बाद भी 00 दिखाड़ा है तो ये मेरा transistor IGBT sort है तो दोस्तों ये मेरा IGBT module है तो इसका check करने का तरीका ये होता है ये मेरी जैसे पिने हैं ये अंदर की जो साइरी पिने हैं ये वाली और ये वाली ये मेरी emitter होती है और इसमें ये वाला एक collector होता है एक emitter होता है तो ये जो ये वाला है ये हमारा इस side का gate और इस side का gate ये इसमें दो gate होते हैं और दो emitter होते हैं तो जो हमादी high voltage या high current लेना होता है तो हमें इस पर जोड़ना होता है यह module इसके gate के साथ तो यह gate के साथ 00 बता रहा है और मैं emitter के साथ देखता हूँ यह meter के साथ भी 00 बता रहा है तो यह मेरा module खराग है अब मैं इसकी leg तूट गई मैं दूसरे वाले इसके देखता हूँ दोस्तो यह वाला B 00 बता रहा है और यह वाला तो इसके साथ हुआ दोस्तों तो ये मेरा मोडूल भी खराब है अब मैं ये वाला दोसा मोडूल है ये छोटा है थोड़ा इससे ये वाला मैं इसको भी चेक करता हूँ इसमें तो पांच पीन थी मेरी और इसमें मेरी ये चार पीन है इसमें एक कलेक्टर होता है एक एमिटर और ये gate तो दोस्तों मैं इसको देखता हूँ ये मैंने इसके collectory पर रख्या और ये मेरा gate हुआ तो ये वाला मेरा 0.305 और मैं इसको उल्टा देख hinaँ तो क्या दिखाता है ये इसके साथ तो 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 शू करा रहा हुआ और इसके साथ ये जी दिखा रहा है तो ये मेरा तो ये भी मेरा IGBT खराब है दोस्तो ये आज की मेरी टेस्टिंग पुरी हुई आप मेरे इस चैनल को लाइक, शेर, कमेंट्स और सस्क्राइब करने हैं